Welcome back all of you. Chapter चल रहा था गुडविल और उसके चारों के चारों मेथड्स हम आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। आज की क्लास में दोस्तों कुछ नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेंगे और एक लास्ट कॉन्सेप्ट रह गया, उसके साथ इस चैप्टर को करेंगे अलविदा। तो आइए कुछ आज की डेट में कुछ क्वेश्चंस करते हैं। हमारे असाइनमेंट का क्वेश्चन नंबर है 26। क्वेश्चन नंबर 26 को जरा एक बार देखते हैं, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। From the following information profit दे रखे हैं और नीचे लिखा हुआ है find out the value of goodwill. पहला मेथड है 3 year purchase of average profit, दूसरा है 3 year purchase of super profit and third है कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट। यानी इस क्वेश्चन में तीनों मेथड आपके एक बार रिवाइज हो जाएंगे। आइए जरा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला काम है 5 साल के प्रॉफिट दे रखे हैं। इन पांचों साल का आप मुझे जल्दी से बताएंगे एवरेज प्रॉफिट। जल्दी जल्दी बताइए इन पांचों साल का एवरेज कितना हुआ। 80,000 और 1 लाख, 1,80,000 प्लस 3,50,000 और 2,70,000, ये आ गया 8 लाख। 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 6 लाख, 6 लाख और हो गया ये 80 और 50, 8 लाख डिवाइड बाई 5, 5 साल हैं तो आपके पास एवरेज आ गया 1,60,000। ये तो आ गया एवरेज प्रॉफिट। अब हम इन दोनों चीजों का यूज करेंगे। कैपिटल एम्प्लॉयड दे रखी है 5 लाख, 5 लाख का पैसा मैंने लगा रखा है। अगर वो पैसा मैं बैंक में लगाऊं तो बैंक मुझे देता है 20% का इंटरेस्ट, जिसको हम बोलते हैं नॉर्मल प्रॉफिट, हम जिसको बोलते हैं नॉर्मल प्रॉफिट। चलिए ये बताइए नॉर्मल प्रॉफिट कितना हुआ? 20% of capital employed. Capital employed है 5 लाख, तो 5 लाख का 20% हो गया 1 लाख। 1 लाख आ गया नॉर्मल प्रॉफिट और एवरेज प्रॉफिट है 1,60,000। पहले सारी चीजें निकाल लेते हैं। बताइए मुझे सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला। सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है average minus normal profit. Average है 1,60,000, नॉर्मल है 1 लाख, 1,60,000 में से 1 लाख गए तो finally we will get super profit of 60,000। Almost सारी की सारी चीजें कर लिए। अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट मेथड। फर्स्ट मेथड है दोस्तों 3 year purchase of average profit, यानी पहला मेथड है आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड। और इसमें हम गुडविल कैसे निकालते हैं? गुडविल का फॉर्मूला है average profit multiply by number of years purchase. जी मैं आपको छोटी सी बात बता दूं, CBSE की जब चेकिंग होती है, CBSE की मार्किंग स्कीम आती है और उसके बेस पे जो भी आपके स्कूल टीचर्स होते हैं वो आपके क्वेश्चंस पेपर चेक करते हैं, तो वहां पे क्लियर इंस्ट्रक्शंस लिखी होती है गाइडलाइंस पे कि अगर आपने फॉर्मूला पूरा लिखा है, प्रॉपर फॉर्मूला लिखा है तो उसके हाफ मार्क होते हैं। तो हमेशा इस बात का ध्यान देंगे, जब भी गुडविल का या कोई भी फॉर्मूला है आपको पूरा लिखना है, एपी नहीं लिखना। एपी की जगह लिखना है average profit multiply by number of year purchase. अगर ऐसा पूरा फॉर्मूला लिखते हैं तो एज पर CBSE गाइडलाइंस आपको हाफ मार्क्स मिलते हैं। तो फॉर्मूले को हमेशा हैबिट डालिए पूरा लिखने के लिए। अब मुझे बताइए, एवरेज प्रॉफिट है 1,60,000, नंबर ऑफ ईयर कितने थे? नंबर ऑफ ईयर है 3, तो फाइनली गुडविल आ गई 4,80,000। पहले वाले मेथड से गुडविल आ गई 4,80,000। अब चलते हैं दूसरा मेथड। दूसरा मेथड है सुपर प्रॉफिट मेथड। यहां से गुडविल कैसे निकलेगी? गुडविल का formula super profit into number of years purchase. Super profit अभी आपने निकाला था, सुपर प्रॉफिट निकाला था 60,000 रुपए, और यहां भी नंबर ऑफ ईयर परचेज कितने हैं? 3 साल। तो यहां पर गुडविल आ गई 1,80,000। ऑफ कोर्स दोनों मेथड से गुडविल अलग अलग आएगी, इवन कैपिटलाइजेशन से भी अलग आ सकती है गुडविल। लास्ट मेथड है third method, capitalisation method. Capitalisation method हम यहीं पे लगा देते हैं फॉर्मूला। गुडविल का फॉर्मूला होता है super profit NRR into 100। Super profit निकाला था 60,000, 60,000 का था super profit. NRR normal rate था 20%। तो फटाफट चेक करें जरा, 6 5 ज़ा 3 लाख। यहां पे गुडविल कितनी आ रही है? 3 लाख। और आप सबको पता है ये कौन सी गुडविल है दोस्तों, ये गुडविल है सेल्फ जनरेटेड गुडविल। तो सेल्फ जनरेटेड गुडविल को निकालने के चार मेथड थे और हमेशा याद रखेंगे ये गुडविल हम निकाल तो रहे हैं बट बैलेंस शीट में कभी नहीं आएगी। बैलेंस शीट में हमेशा परचेज गुडविल आती है क्योंकि वहां पे आपका पैसा जाता है। This is only a way of valuation. तो ये भी हमारा क्वेश्चन खत्म हो गया। ऐसे ही हम एक और क्वेश्चन पे चलते हैं आपके साथ, कुछ और क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर अगर असाइनमेंट में चेक करें, क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4, ये आइए लीजिए एक और क्वेश्चन आपके सामने दिया। वो बेसिक सा क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ बच्चों को कंफ्यूजन थी तो मैंने कहा चलो इस क्वेश्चन को भी डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 7 में लिखा है गुडविल निकालनी है, वो तो कोई दिक्कत नहीं, बट गुडविल निकालनी है 3 year purchase of last 5 year average profit, यानी 5 साल का आपको करना है एवरेज। तो सबसे पहले तो हम एवरेज करते हैं, 5 साल का एवरेज, और इसमें नेगेटिव दिया हुआ है, नेगेटिव का मतलब होता है लॉस। तो पहले लॉस देखते हैं, लॉस कितना हो रहा है। 10,000 का लॉस है, 7,200 का लॉस है और 5,000 का लॉस है। टोटल लॉस है 22,200 और प्रॉफिट है सिर्फ 3 और 4, 7,800। तो बेसिकली इसके अंदर एवरेज प्रॉफिट नहीं आ रहा, इसके अंदर एवरेज लॉस आ रहा है। और लॉस आते ही आप सब बच्चे बोलेंगे there is no goodwill, क्योंकि गुडविल हमेशा किस पे निकलती है? प्रॉफिट पे। बट हमारे क्वेश्चन में ऑन एन एवरेज क्या आ रहा है? Loss. So answer is there is no goodwill. तो कंफ्यूज नहीं होना, ऐसे कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं आपके CBSE एग्जाम्स में। एक लैंग्वेज बैरियर भी आ रहा था बच्चों को, वो भी क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं, जहां पे बच्चों को थोड़ा सा लैंग्वेज में प्रॉब्लम आ रही थी। हमारे असाइनमेंट का क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर 19। आइए जरा इस क्वेश्चन को भी समझते हैं, सर ये क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में क्या निकालना है? Valuation of Goodwill. ढूंढो जरा मेथड, ढूंढे जरा मेथड कहां लिखा हुआ है। कह रहे हैं for the purpose of goodwill, सिर्फ इंग्लिश पे ध्यान देंगे। Goodwill is valued 80%, यानी 80% आपको दिया हुआ है, 80% को बोलेंगे नंबर ऑफ ईयर्स परचेज। 80% दिया है, 80% किसका? कह रहे हैं 80% एवरेज प्रॉफिट। अब एवरेज प्रॉफिट कौन सा? प्रीवियस 3 और previous 4, which ever is higher, यानी पिछले 4 साल, पिछले 4 साल का तो आप एवरेज निकाल लेंगे, और प्रीवियस 3 इयर्स, प्रीवियस 3 इयर्स कौन से हुए? नीचे वाले 3 साल। याद रखना सर, नीचे वाले 3 साल, क्योंकि वहां पे वर्ड क्या लिखा है? प्रीवियस 3। तो पिछले 3 साल और पिछले 4 साल का जो एवरेज है, उस एवरेज में जो हायर है, सिर्फ इंग्लिश का रोल है, वो है आपका एवरेज प्रॉफिट। तो मैं जरा आपको पहले पिछले 4 साल का एवरेज निकाल के दिखाता हूं। पिछले 4 साल, पिछले 4 साल में तो हमारे पास चारों आ जाएंगे, 1 2 3 4। तो जरा इन 4 साल का देखें, 98,000, 80,000, 76, 1,20,000, ये आ रहा है 374। टोटल आ रहा है 3,74,000। और 4 से डिवाइड करेंगे, 4 से डिवाइड करेंगे तो मेरे पास एवरेज ये निकला है टोटल। सिर्फ इंग्लिश में प्रॉब्लम आ रही थी बच्चों को, तो हमने ये कहा इसको डिस्कस कर लेते हैं। एवरेज आ रहा है 93,500 प्लस उन्होंने कहा पिछले 3 साल, प्रीवियस 3 ईयर। अब प्रीवियस का मतलब ये पिछले 3 साल 2017, 16, 15, 14 को नहीं लेना, तो सिर्फ इन 3 साल के प्रॉफिट लेते हैं, 80,000, 76 और 1,20,000, ये आ गया टोटल। टोटल आ गया 2,76,000। बट अब हम डिवाइड किससे करेंगे? हम डिवाइड करेंगे सिर्फ 3 साल से, क्योंकि 3 का एवरेज लेना था। ये आ गया एवरेज प्रॉफिट 92,000 और उन्होंने कहा था which ever is higher, ध्यान से आप पढ़ें, which ever is higher, हो सकता है लोअर भी पूछ सकते हैं, सारी गेम इंग्लिश की है, तो इसमें से हायर कौन सा है? हायर है 93,500। और अब लिखते हैं गुडविल। गुडविल का formula average profit multiply by number of years purchase.
और इस क्वेश्चन में अगर हम ध्यान से देखें एवरेज प्रॉफिट आ गया higher 93,500। Number of year purchase आपको दे रखे थे 80%, घुमा के दिया हुआ था 80%। तो जैसे ही इसका हम 80% करेंगे हमारे पास आ जाएगी गुडविल 93,500 इंटू 80%, तो फाइनली गुडविल आ गई 74,800। तो इस तरह के क्वेश्चंस लैंग्वेज में बच्चों को प्रॉब्लम आ जाती है कि सर पिछले का क्या मतलब होता है, प्रीवियस का क्या मतलब होता है। प्रीवियस का मतलब बिल्कुल अगर अभी चल रहा है 2024 तो 2024 से चलेंगे, 2024, 23, 22 इस तरह से। तो ये भी हमने क्वेश्चन डिस्कस कर लिया आपके साथ। एक और क्वेश्चन की डिमांड आई थी स्टूडेंट्स की तरफ से, वो था क्वेश्चन खत्म। तो ऑलमोस्ट चीजें इसके अंदर खत्म हो गई दोस्तों, सिर्फ एक दो छोटे से कॉन्सेप्ट रह गए हैं, उसके साथ साथ चैप्टर हो चुका है हमारा एंड। ग्रेवाल सर की बुक आपके पास है, जो भी क्वेश्चंस में आपको डिफिकल्टी आती है आप उस क्वेश्चन का नंबर और उसका एडिशन हमारे इस यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालिए, कमेंट्स में लिखिए कि सर ये क्वेश्चन नहीं आता, मैं ट्राई करूंगा जैसे ही टाइम मिलता है उन क्वेश्चंस को भी प्रॉपरली सॉल्व करके आपके थ्रू वीडियो डिस्कस करने की। Thank you so much all of you, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट क्लास में। Thank you.